Hi viewers, Zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे सूजी से बहुत ही स्वादिष्ट और दानेदार modak. तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। modak बनाने के लिए सबसे पहले हम तीन टेबलस्पून घी अच्छे से गर्म कर लेंगे। घी जब अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप सूजी यानी कि रवा, और गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते हुए भूनते रहेंगे। सूजी में हम गर्म दूध ऐड करेंगे। तो जब तक हम इसे भून रहे हैं तब तक हम दूसरी तरफ दूध गर्म करने रख देते हैं। तो हमने यहाँ पर एक कप फुल क्रीम दूध लिया है। लगातार चलाते हुए हमने सूजी को मीडियम फ्लेम पर आठ मिनट तक अच्छे से भून लिया है। आप देख सकते हैं कि इसका कलर चेंज होने लगा है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप गरम किया हुआ दूध। देखिए, दूध ऐड करते वक्त हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसे अच्छे से सूजी के साथ मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं कि दूध ऐड करने के साथ ही सूजी ने सारा दूध एब्जॉर्ब कर लिया है। इस स्टेज पर अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो यहाँ पर हमने 100 ग्राम चीनी ली है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चीनी को हम इसमें मेल्ट होने देंगे। चीनी जब इसमें अच्छी तरह मेल्ट हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे dry fruits. देखिए, आप यहाँ पर अपनी पसंद के कोई भी dry fruits ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पर दो टेबलस्पून बादाम और पिस्ते ऐड कर रहे हैं। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर हम इसे पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। इलायची पाउडर और dry fruits ऐड करने के बाद हमने इसे लगातार चलाते हुए पाँच मिनट के लिए और पका लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और modak के इस मिश्रण को रूम टेम्परेचर पर हल्का ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पर हमने इसे रूम टेम्परेचर पर हल्का ठंडा कर लिया है। पूरी तरह हमने इसे ठंडा नहीं किया, थोड़ा ये गर्म है। अब हम इसमें से modak बनाएंगे। तो modak बनाने के लिए हमने इस तरह का एक मोल्ड ले लिया है। इस मोल्ड को हम पहले घी से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे।
और ये जो मिश्रण है, इसमें से थोड़ा सा पोर्शन लेकर इस मोल्ड में हम ऐड करेंगे। modak को एक परफेक्ट शेप देने के लिए हमें इस मिश्रण को अच्छे से प्रेस करते हुए मोल्ड में भरना होगा। तो इस तरह से प्रेस करते हुए हमें इस मिश्रण को मोल्ड में अच्छे से भर लेना है। अब हम इसे अनमोल्ड कर लेते हैं। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट modak बनकर तैयार हुआ है। बाकी के modak भी हम इस तरह से मोल्ड की मदद से बना लेंगे। सूजी के मिश्रण को प्रेस करते हुए इसमें अच्छे से भर लेंगे। मिश्रण को अच्छे से भरने के बाद इसे अनमोल्ड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने modak का जो मिश्रण है, उसकी आधी क्वांटिटी रख ली है। इसमें हम ऐड करेंगे ग्रीन फ़ूड कलर। देखिए, आप अपनी पसंद का कोई भी फूड कलर ऐड कर सकते हैं रंगीन modak बनाने के लिए। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। सेम प्रोसेस को फॉलो करेंगे। modak का मोल्ड लेंगे और सूजी का ये जो मिश्रण है, इसे हम अच्छे से प्रेस करते हुए मोल्ड में भर लेंगे। अच्छे से जब हम इसे प्रेस करके मोल्ड में भर लें, इसके बाद हम इसे अनमोल्ड कर लेंगे। सेम प्रोसेस को फॉलो करते हुए बाकी के बचे हुए मिश्रण में से हम इस तरह के रंगीन modak बना लेंगे। तो खाने के लिए तैयार है स्वादिष्ट और दानेदार सूजी के modak. वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना और बेल आइकन दबाए बिना ना जाएं। फिर मिलेंगे Zaika India का यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।